आज हम बहुत ही दुर्लभ स्थान पर पहुंचे हैं और ढूंढ रहे हैं एक दवाई जिसका नाम है gloye. आज हम gloye को जो बिल्कुल सामने से देखेंगे, ये एक बहुत ही medicinal plant है और जैसा कि हम देख रहे हैं इस पेड़ में ये अक्सर पेड़ों पे लिपटी रहती है और ये बहुत ही बेलनुमा होती है। ये बेल का कार्य कर रही है, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये एक पेड़ है और इस समय मैं बहुत ही दुर्लभ स्थान पर पहुंचा हूं और अब आपके सामने मैं बताता हूं। ये है gloye, ये टहनी मैंने तोड़ दी है और ये ayurvedic दवाई है और बहुत ही काम आती है। ये आप देखें इसमें कितनी बेलें लटक रही हैं और ये हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है। ये ठंडे इलाकों में पाई जाती है। ये बड़ी दुर्लभ रूप से मिल पाती है। जैसा आप देख रहे हैं, मुझे बहुत ही बड़े पेड़ पर चढ़ना पड़ रहा है और मैं इसको ला चुका हूँ। ये हमारे जितने भी डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनको ये काम आती है और बुखार के लिए ये रामबाण औषधि है। ये देखें, ये पूरी बेल है और ये देखें आप स्थान कितना दुर्लभ स्थान था ये, जहाँ से ये निकाली है। ये देखें आप। अब हम इसकी दवाई बनाएंगे।
gloye, ये gloye की ताजी बेलें हैं और ये दवाई के काम आती है। बुखार के लिए ये औषधि रामबाण है। इसके अलावा ये बहुत बीमारियों में काम आती है, जैसे मोटापे को कम करने के लिए और डायबिटीज़ के लिए और पेट साफ करने के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए, sugar के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये आप देख रहे हैं। अब हम इसकी दवाई किस तरह बनाएंगे आप देखेंगे।
इसको हम बारीक बारीक टुकड़ों में काट देंगे और फिर इसको गर्म पानी में हम धोएंगे। ये देखिए आप, ये हैं gloye, ये देख रहे हैं आप, ये ताज़ी gloye हैं। ये हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है, ठंडे इलाकों में। बारीक बारीक टुकड़ों में काट दिया है, ये आपके सामने है, आप देख पा रहे हैं। इतने इतने टुकड़ों में इसे काटना है। और अब हम इसको दवाई तैयार करेंगे। अब हम लेंगे एक गिलास पानी ये देख रहे हैं आप, और ये है gloye के टुकड़े।
ले चुके हैं,
अब हम पानी इस गिलास को पानी को गर्म करेंगे। पानी को इस पतीले में डाल देंगे और ये हमने डाल दिया है एक गिलास। और अब हम इसको गर्म करेंगे। गैस जला दी है और अब ये पानी गर्म हो रहा है। और जब ये खौल जाएगा तो हम इसको, इन टुकड़ों को जो हमने बना रखे हैं, इनको हम इसमें डाल देंगे है। और अब हमने इस पानी में ये टुकड़े डाल दिए हैं। अब हम इसको कुछ समय तक उबालते रहेंगे और जब ये उबल जाएंगे तो ये फिर ये दवाई बनकर तैयार हो जाएगी। ये उबल रहा है पानी। अब
इस्तेमाल हम लगातार एक महीने तक करते हैं तो हमारी सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं। ये अभी मेरे पास और टुकड़ा बचा है जिसे मैं बाद में यूज करेंगे हम, और इसे हम फ्रिज में भी रख सकते हैं, कई दिनों तक ये स्वस्थ रहेगा। और उसके बाद हम इसको दोबारा उपयोग करेंगे। तो लीजिए, अब हमारा ये पानी उबल चुका है और हमारी दवाई ये लगभग तैयार हो चुकी है। अब हम इसको उतारें हमने और इसको अब हम पानी को छान रहे हैं और ये हमारी अब दवाई बनकर तैयार हो चुकी है।
है हमने है। और अब ये हमारी दवाई एक गिलास बन चुकी है जो पीने के लिए तैयार है। इसे सुबह खाली पेट पीना होता है और रोगी लगभग एक माह में बिल्कुल ठीक हो जाता है। ये देखिए आप, ये अभी भी gloye का टुकड़ा बचा है और इस तरह के पीसेज हैं। और जो ये पीस बचे हैं हमारे, अब हम इनको फेंक देंगे और हम इसको पी लेंगे।